हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने ही चैनल Shiv Shanti Classes में। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे चैप्टर नंबर सिक्स का, ये हमारा पार्ट नंबर सिक्सटी सेवेंटी वन वीडियो है। इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 6.5 का क्वेश्चन नंबर 12 अच्छे से कंप्लीट करेंगे। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। तो दोस्तों ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 12, ठीक। तो क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 12, दो खंभे जिनकी लंबाई 6 मीटर और 11 मीटर है। दो खंभे हैं, कौन कौन सी, एक खंभा है हमारा ए बी और दूसरा खंभा है हमारे पास सी डी, ठीक। दो पोल दिए हुए हैं जिसकी एक की लंबाई है 6 मीटर और दूसरे की लंबाई है 11 मीटर, ठीक। तथा ये समतल भूमि पर खड़े हैं। समतल भूमि क्या है हमारी बी डी, बी डी हमारी क्या है, समतल भूमि है, उस पर ये दोनों पोल क्या है, खड़ी हुई है। यदि उनके पाद अर्थात जो उनके बेस पॉइंट है, अर्थात उनका जो जमीन वाला पॉइंट है, उन दोनों खंभों के बीच की दूरी जो क्या दी है, कितने दी है, 12 मीटर दी हुई है, ठीक। दोनों खंभे के बीच की दूरी कितनी है, 12 मीटर दी हुई है। अब हमें बताना क्या है कि इनके ऊपरी सिरे के बीच की दूरी ज्ञात करना है, अर्थात ए से सी तक के पॉइंट की दूरी हमें कितनी है वो हमें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आप देखिए कि हमें गिवन पार्ट क्या क्या है, अर्थात दिया हुआ क्या क्या है। दिया क्या क्या है कि दो पोल है, उनकी लंबाई दी हुई है, पहले पोल की लंबाई है 6 मीटर, दूसरे पोल की लंबाई है 11 मीटर, उन दोनों पोल के बीच की दूरी है 12 मीटर। हमें ज्ञात क्या करना है कि जो उन्हें के जो शीर्ष की दूरी है उन्हें हमें क्या करना है, फाइंड करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे let's A B and C D are two pole with height 6 metre and 11 metre respectively, अर्थात ए बी की लंबाई 6 मीटर, सी डी की लंबाई 11 मीटर, ठीक। देयरफॉर सी पी, जो सी पी है, सी पी अर्थात जो सी पी है वो क्या हो जाएगी हमारी, क्या हो जाएगी, जो टोटल लंबाई क्या है 11 किलोमीटर, अच्छा सॉरी 11 मीटर, 11 मीटर दी है टोटल लंबाई। हमारे पास छोटी लंबाई कितनी है 6 मीटर, तो जो 11 में से 6 माइनस हो जाएंगे तो बचेगा क्या 5 मीटर। तो जो सीपी की लंबाई कितनी हो जाएगी 5 मीटर हो जाएगी, ठीक। तो यहाँ पे हमारे पास सीपी आ गई 5 मीटर और जो, जो बीडी है ये भी 12 मीटर होगी। तो ये क्या है, पोल है, तो पोल तो हमारी क्या होती है, पैरेलल होती है। जब ये 12 मीटर है तो हमारी जो एपी है ये भी क्या हो जाएगी, 12 मीटर हो जाएगी। तो हमारे पास आप देख सकते हैं कि जो एक Triangle बन गया एपीसी, कौन सा Triangle, Triangle एपीसी। ये Triangle क्या है, राइट एंगल Triangle है, अर्थात समकोण त्रिभुज है। इसमें हमारा लग जाएगा पाइथागोरस थ्योरम। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या हो जाएगा कि ए पी स्क्वायर, जो ए पी है उसका स्क्वायर प्लस पी सी का स्क्वायर, ये दोनों का सम क्या हो जाएगा, हाइपोटेन्यूज अर्थात ए सी के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा।
ये हमारा पाइथागोरस थ्योरम होता है। ठीक, तो हमने एपी की जगह लिख दिया 12, पीसी की लिख दिया 5, तो 12 का स्क्वायर क्या हो जाएगा 144 और 5 का स्क्वायर हो जाएगा 25। तो 144 प्लस 25 क्या हो जाएगा 169 हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा एसी, एसी का स्क्वायर हो जाएगा 169। अब आप जानते हैं 169 किसका स्क्वायर होता है, सीधी सी बात है किसका होता है, 13 का होता है। ठीक, तो एसी बराबर हो जाएगा हमारा 13। तो हमारी जो पॉइंट है किसकी, distance between top of the two pole, तो क्या हो जाएगा 13 मीटर हो जाएगा। अर्थात एसी की लंबाई कितनी हो जाएगी 13 मीटर हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो चुका है क्वेश्चन नंबर 12। तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुका होगा। कोई भी दिक्कत है आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या कि फिर व्हाट्सअप नंबर दिया गया है वहाँ से भी आप कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ठीक, तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर 13 के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।